लक्षमन, मूर्जा और राम का विलाप ये रामचरित मानस से लिया गया है और इसके रचैता तुलसिदास है और लक्षमन, मूर्जा और राम का विलाप रामचरित मानस में तब आता है जब रावन, माता, सीता को हरर कर ले जाता है भगवान श्री राम माता सीता को वापश लाने और रावन का विनाश करने के लिए लंका पर चड़ाई यानि आकरमन कर देते हैं दोनों के पीछ भयांकर युद होता है जिसमें रावन का बेटा मेगनात लक्षमन जी पर शक्ती बांट चला देता है जिसे लक्षमन जी मूर्शित होकर युद दुभूमी में ही गिर पड़ते हैं इसके बाद हनुमान जी लंका से सुशेर वेद को लेकर आते हैं सुशेर वेद श्री राम जी को बताते हैं कि संजीवनी बूटी जो सिर्फ हिमाले परवत में ही मिलती है अगर उसे सुर्य उदे होने से पहले लाया जाए तो लक्षमन जी के प्राण बचाये जा सकते हैं हनुमान जी पवन गती से हिमाले परवत की और परस्तान करते हैं मगर हिमाले पहुचकर वो संजीवनी बूटी को पहचान नहीं पाते इसलिए वो पूरी पहाड को ये उठा कर लंका वापस लियाते हैं मगर रास्ते में अयोतिया से गुजरते वक्त भारत जी उन्हें देख लेते हैं हनुमान जी के विशाल काई शरीर को देख कर भारत जी उन्हें राक्षत समझ कर उन पर बार चला देते हैं जिससे हनुमान जी राम का नाम लेते हुए धर्टी पर गिर पढ़ते हैं राम का नाम सुनकर जब भारत जी उनके पास पहुँचते हैं तब उन्हें सारी बात पता चलती है भारत जी को बड़ा पश्चाताब होता है हनумान जी सूर्य उदए से पहले लंका पहुषने की बात कहकर भरजी से चलने की आगया मानते हैं उसके बात का घटना कर्म इस कवीता के जरीय से बताया गया है तो चलिए पढ़ते हैं पहला दो ही काम भावाट हनумान जी भरजी से कहते हैं कि है प्रभू मैं आपके प्रताप यश्मान सम्मान को अपने हिर्दे में धारण करता हूँ अब आप मुझे जाने की अनुमति दे क्योंकि लक्षमंदी के प्राण संकट में हैं और मुझे सूर्य उद्र से पहले लंका पहुशना है ऐसा कहे कर हनुमान जी ने भारत जी के चर मगर फिर भी वो बहुती शीलवान गुर्णवान और उनके मन में प्रभू श्री राम के प्रतिप अपार प्रेम है संजीवनी बूति ले जाते हुए हनुमान जी पार बार मन ही मन भारत जी की प्रशन साकर रहे थे उधर लंका में भगवान श्री राम लक्षमन को नहारत लक्षमन जी को अपने हिर्दे से लगा कर श्री राम बोले है बाई तो मुझे कभी दुकी नहीं देख सकते थे भाई मेरे प्रति तुम्हारा फिवार हमेशा अचा था तुमने मेरे हित के लिए अपने माता पिता को भी छोड़ दिया और मेरे साथ जंगल में आकर सर्दी कर्मी पर साथ सब कुछ सहन किया यानि तुमने मेरे लिए जंगल में अनेक गश्ट सहे श्री राम कहते हैं कि है भाई तुम्हारा वो प्रेम अब कहां गया तुम मेरे व्याकुता भरे वश्णों को सुनकर उठ क्यों नहीं जाते यदि मैं जानता कि वर में मेरा भाई मु मिल सकते हैं मगर संसार में और भाई को सागर इसले दोपार नहीं मिल सकता एक जिवह तो रहूं गार तुम्हारे मेरा जीवन एक जन्दा लास की तरह होगा श्री राम कहते हैं कि है भाई मैं ओयोध्या कौन सा मूले कर जाओंगा सब लोग कहेंगे कि राम ने पत्नी के लिए अपना भाई गवा दिया अभी तो मैं इस संसार में सिर्फ पत्नी को खोने का कलंग को सह रहा हूं लेकिन स्री की कोई विशेश शती नहीं होती स्री राम कहते हैं कि है भाई अब तुम्हें खोने का अप्यश्ट भी मुझे मिलेगा और मेरा निष्ठूर कठोर दे तुझे खोने का कम भी सहेगा भाई तुम अपनी मा की एक मातर संतान हो और उसके जीवन जीने का एक मातर सहारा भी हो श्री राम कहते हैं कि है भाई तुम्हारी माता ने तुम्हारा हाथ पकड़कर तुम्हें मुझे सौपा था यह सोचकर की सब कुछ अच्छा होगा मेरे हिपमे होगा अब मैं अयोत्या जाकर तुम्हारी माता को क्या उत्तर दूगा हे बाई तुम्हें एक बार उठकर मुझे ये सब कुछ सिखा दो दुनिया की सभी चिंताओं का नाश करने वाले भगवान श्री राम बहुत प्रकार से सोच रहे हैं उनके कमल की पंखुरी के समान मेत्रों से आसु बह रहे हैं ये कता भगवान शंकर माता पारवती को सुना रहे हैं और माता पारवती को बता रहे हैं कि है उमा राम जी अकंड है उनको दुनिया का कोई दुख छूप भी नहीं सकता यह सब लीला तो वो अपने भक्तों पर क्रिपा करने के लिए कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने मनुश्य रूप धारण किया है प्रभू श्री राम के व्याकुल वचनों को सुनकर वानर और भालू का समूबी बेचैन और व्याकुल हो गया ठीक उसी समय किसी ने अकाश की तरफ देखते हुए कहा वो देखो हनुमान जी आ गए हैं और सब भी वानर और भालू खुशी से उचले लगे श्री राम जी ने बहुत खुश होकर हनुमान जी को कले से लगा लिया और सब को जानने वाले प्रभू श्री राम हनुमान जी के कृता अगय हो गए उसके बाद सुशेरवेद ने लक्षमन जी का उपचार किया और थोड़ी ही देर बाद लक्षमन जी उटकर हस्ते हुए बैट गए प्रभू श्रीराम ने अपने भाई को कले से लगा लिया और सभी बंदर और भालू खुश हो गए और फिर हनुमान जी ने सुशेरवेद को ठीक उसे प्रकार वहीं पहुचा दिया जिस प्रकार पहले जहां से लाए थे लक्षमन फिर से चीवित हो गए है ये बाद चब रावन ने सुनी तो उसे बहुत दुग हुआ और उसने बार बार अपना सिर पीट लिया रावन बड़ा परिशान होकर अपने चोटे भाई कुम्ब करण के पास गया और उसने अनेक प्रकार से उसे जगाने की कोशिश की क्योंकि कुम्ब करण छे महीने सोता था और छे महीने जाकता था और उस वाग वो सोय हुआ था कुमकरण चाक उठा और चाक उठने के बाद वो कैसा दिखाई देता था जैसे मानोस से काल ही शरीर धारन करके बैटा हो कुमकरण ने रावण से पूछा बताओ भाई तुम्हारा मूँ क्यों सुक रहा है तभी अभी मानी रावण ने सीता हरण से लेकर अब तक घटे सारे घटनाए कुमकरण को बताई उसने कुमकरण को ही भी बताया कि उन वानुरों ने सारे राक्षसों को मार डाला है और सारे बड़े बड़े युद्धाओं का भी संहार कर दिया है दुर्मुख, देवताव का शत्रू, सुरुरीपू, मनुश्री को खाने वाला मनोच अहारी, भारी शरीर वाला युद्धा अतिकाए, अकमपन और मनोहर सभी वीरण भूमी वे मारे गए हैं रावण की बात सुनकर कुमकरण दुकी होकर बोला हे मूर्ख, जकत माता सीता का हरण कर तुम अपना कल्यान चाते हो, यह संबा भी नहीं है